नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप krutidev में अक्षरों को आसानी से बना सकते हैं और इन अक्षरों को आसानी से याद कैसे कर सकते हैं और कैसे आसानी से आप टाइप कर सकते हैं। आइए मैं आपको बताता हूं कि किससे कौन सा अक्षर बनेगा और आसानी से आप कैसे टाइप कर सकते हैं। जैसे अगर आपको का बनाना है तो उसके लिए आपको डी प्रेस करना होगा। खा के लिए आपको ब्रैकेट ब्रैकेट आप प्रेस करेंगे तो खा बनेगा आधा, के प्रेस करेंगे तो पूरा खा कंप्लीट हो जाएगा। गा के लिए आपको एक्स प्रेस करना है, घा के लिए आपको क्वेश्चन मार्क के साथ के प्रेस करना है, डा के लिए अल्ट के साथ zero one seven nine press करेंगे तो बन जाएगा डा। अगर आपको चा बनाना है तो आपको पी प्रेस करना है। शा बनाने के लिए शिफ्ट के साथ आप एन प्रेस करें या कैप्स लॉक में एन प्रेस करें। जा के लिए टी प्रेस करना है, झा के लिए आपको ग्रेटर देन प्रेस करना है और अणा के लिए alt plus zero one eight zero आप प्रेस करेंगे तो अणा बन जाएगा। आइए हम इन्हें टाइप करते हैं और आसानी से सीखते हैं और इन अक्षरों को याद करते हैं। डी प्रेस किया तो देखो हमने का बन गया। खा के लिए पहले आप ब्रैकेट करेंगे, ठीक है, फिर के प्रेस करेंगे तो पूरा खा कंप्लीट हो जाएगा। एक्स प्रेस करेंगे तो गा बन जाएगा। क्वेश्चन मार्क प्रेस करेंगे तो घा बनेगा आधा। के प्रेस करेंगे तो पूरा घा कंप्लीट हो जाएगा, आ की मात्रा आ जाएगी साथ में। और डा के लिए आपको अल्ट के साथ, ठीक हो गया, के प्रेस करने से आ की मात्रा बनती है, ये आप याद रखें, बार बार आपको प्रयास इनका करना पड़ेगा इस चीज़ का। Alt plus zero one seven nine press करेंगे तो डा बन जाएगा। और अगर आप पी प्रेस करेंगे तो चा बन जाएगा। एन प्रेस करेंगे शिफ्ट के साथ तो छा बन जाएगा। और जा के लिए आपको टी प्रेस करना होगा, ग्रेटर देन प्रेस करेंगे तो झा बन जाएगा। और अणा के लिए आपको alt plus zero one eight zero press करेंगे तो अणा बन जाएगा। ऐसे ही आपको इन अक्षरों को पहले तो याद करना होगा, फिर बार बार लिख के इनका प्रयास करें। एक एक रो को करेंगे तो आसानी से अक्षर याद हो जाएंगे। जब ये अक्षर याद हो जाएंगे तो आपको टाइप करने में एक तो दिक्कत नहीं होगी, ऊपर आप आसानी से इन्हें टाइप कर सकते हैं, क्योंकि आपको इनका प्रयास बार बार करना पड़ेगा। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी जल्दी आप सीखेंगे और अक्षरों को बनाना आसानी से आपको याद हो जाएंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद और प्रैक्टिस करते रहें, आसानी से आप सीख जाएंगे।